और ये देखिए आरिफ का सारस, इससे पूछते हैं आरिफ कहाँ है और कैसे बिछड़ रहा है। और भैया कैसे हैं आप? नमस्ते, हाय। इधर इधर देखो नाच रहा है, हमको देखते ही नाचने लगा, लगता हमसे भी प्रेम करने लगा है। आ भैया आ गए हम, यही वो जगह है जहां सारस को रखा गया है। यहाँ एक सारस नहीं है, देखिए एक दो तीन और भी हैं। आज अब यूट्यूब वाले बाबा वहां पर हैं जहां पर सारस का नया पता है। रायबरेली से लेकर उनको यहाँ कानपुर में रखा गया था। देख सकते हैं कानपुर प्राणी उद्योग, ठीक है। तो यहाँ पर आए हुए हम और आपको उसकी रियल में क्या सिचुएशन है, क्योंकि पता चला है कि जो सारस है उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है। दो दिन से वो खाना नहीं खा रहा था और मैं इस चीज़ के बहुत पीछे लगा हूँ क्योंकि आरिफ और सारस को मेरी मिलाने की कोशिश है, क्योंकि उसको बिछड़ने का, उस दोस्ती को तोड़ने का काम किया गया है, उसमें पॉलिटिक्स खेली गई है। तो कल यहाँ पर अखिलेश जी और आरिफ जी भी आए थे साथ में और उनको मिलने नहीं दिया गया। दो दिन से वो खाना नहीं खा रहा था। सारी डिटेल आपको बताएंगे, वीडियो में बने रहिएगा। यूट्यूब वाले बाबा आज इस कानपुर में आए हुए हैं जहाँ पर उसको सारस को रखा गया है। पूरी स्टोरी आपको दिखाएंगे किस तरीके से सारस को रखा गया है, कहाँ है, किस हाल में है और प्रेजेंट टाइम में क्या इसकी स्थिति है, वो सारी जानकारी देनी है। वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे नए हो और ऑनलाइन पैसा कमाने से इच्छुक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि आरिफ का मैंने चैनल बनाया, वो यूट्यूबर होने के नाते मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि उसको सपोर्ट मिले और वो यूट्यूब से पैसा कमा रहा है वीडियो बना के, जिस तरीके से हम ये वीडियो बना के पैसा कमा रहे हैं। तो अगर आप इच्छुक हैं ऑनलाइन पैसा कमाने से लेकर फेसबुक, यूट्यूब पर, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, फॉलो करिएगा। हम सारे आपको तरीके बताते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जू, ठीक है, जहां आपको पता है कि सारस को रखा गया है और ये वही एरिया है जहां से रायबरेली से लेकर उसको यहाँ लाया गया था। अब उसकी सिचुएशन देखते हैं कहाँ पर है वो। हमारे साथ हैं Babafilamchi 2.0 जो कि कैमरामैन है हमारे, और आज वो भी अपने चैनल पे अच्छा काम करते हैं, यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं। तो अगर आप भी ऑनलाइन पैसा कमाने के इच्छुक हैं तो यूट्यूब वाले बाबा पूरी जानकारी देते हैं किस तरीके से ऑनलाइन पैसा कमाया जाता है, पूरी डिटेल देते हैं यूट्यूब से लेकर फेसबुक पर, कि यूट्यूब पर वीडियो डालकर, फेसबुक पर वीडियो डालकर कैसे पैसा अर्न किया जाता है, जो ये वीडियो हम डाल रहे हैं। आपको शायद पता नहीं होगा कि ऑनलाइन भी पैसा कमाया जाता है, लेकिन हम सारी डिटेल देते हैं अपने चैनल पर और किस तरीके से यूट्यूब से पैसा निकालना है, कैसे वीडियो बनाना है, कौन सी गाइडलाइंस हैं, फेसबुक पर कौन सी गाइडलाइंस है, सारी चीज़ें। फाइनली हम अंदर तो आ चुके हैं, आप देख सकते हैं सारा नज़ारा है। लाइव आपको दिखाएंगे सारस कैसा है, सारस की क्या कंडीशन है, आखिर क्यों आरिफ को सारस से मिलने नहीं दिया गया। क्योंकि भाई मैं इसमें जुड़ा हुआ हूँ, बहुत ही शुरुआत से वीडियो बना रहा हूँ, तो उसकी सारी कंडीशन आपको पता होनी चाहिए, है कि नहीं। चलिए फाइनली गाइस हम लोग उस लोकेशन पे आ चुके हैं जहां पर सारस को रखा गया है। देख सकते हैं यहाँ पर पक्षी विहार, पक्षी लोक, जुरासिक पार्क। तो चलिए आगे आपको दिखाते हैं किस तरीके से यहाँ पर उस सारस को रखा गया है। देखिए यहाँ पर साफ साफ यहाँ पर आप देख सकते हैं लोकेशन भी दी गई है, यहाँ पर डायरेक्शन भी दिया गया है कि सारस उत्तर प्रदेश का राष्ट्र पक्षी है, विश्व का सबसे सुंदर पक्षियों में से एक है। सारस के बारे में विशेषता बताई गई है, जो कि शायद आप ये लिखित में जानते हैं, जो कि हकीकत में कुछ और है। पता है आपको, यहाँ पर लिखा हुआ सारस उत्तर प्रदेश का राष्ट्र पक्षी है, विश्व का सबसे सुंदर पक्षियों में से एक है, विश्व का सबसे ऊंचा बड़ा उड़ने वाला पक्षी है, केवल भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाने वाला पक्षी है, उपमहाद्वीप में पाने जाने वाला है, केवल भारतीय। और यहाँ पर लिखा विश्व में सबसे अधिक सारस भारत में, देश में सबसे अधिक सारस उत्तर प्रदेश के विशेषकर इटावा, मैनपुरी, अलीगढ़ आदि जनपदों में पाए जाते हैं। लेकिन वो सारस जो है वो तो आपको पता है कहाँ मिला हुआ है, अमेठी में। तो कि जिसकी जानकारी मैं आपको देने वाला, सामान्यतः है खुले खेतों, झीलों व जल बगाव वा, जल भराव वाले क्षेत्रों में पाया जाने वाला पक्षी है। चलिए ठीक है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची चार के चार में सम्मिलित है। इसी के तहत इसी के तहत आरिफ को एक मुकदमा दर्ज किया जाता है उसके नाम का, क्योंकि उसने उसकी जान बचाई थी। बात समझ रहे हैं आप यहाँ पर सारस पक्षी की। और अब हम यहाँ पर आपको यूट्यूब वाले बाबा दिखाएंगे जो सारस लाया गया था, जिसकी कहानी इंडिया में नहीं देश विदेशों में चर्चित है, जो कि दोस्ती की एक मिसाल थी, जिसको तोड़ने का काम हमारे योगी जी की तरफ से किया गया था, जो कि वन विभाग है, जो कि प्रेजेंट टाइम में योगी की सरकार है। और हमने मुद्दा उठाया था, बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट भी किया था। यहाँ पर बहुत सारे सारस हैं, उनसे मिलते हैं, क्या ये उनके दोस्त हैं या फिर आरिफ आरिफ का ही सारस है। तो प्रेजेंट टाइम में आप देख देख सकते हैं यहाँ पर ये सारस है, जो कि आपको देखने में वैसा लगेगा, लुक वाइज, हाइट वाइज सारी चीजें वही हैं, लेकिन वो जो फीलिंग्स है, वो जो प्यार है, वो शायद ये सारस के अंदर नहीं है। क्योंकि जिस सारस को आरिफ ने मरते हुए बचाया था, आपको पता है पूरे सोशल मीडिया में तहलका मचा हुआ था, जिसके प्यार की कहानी, जिसकी दोस्ती की कहानी हर एक सोशल मीडिया में कवर की गई। और आज आपके सामने ये है, प्रेजेंट टाइम में ये जो सारस आप देख पा रहे होंगे, ये तो वैसा नहीं है, क्योंकि उसका पैर टूटा हुआ था। देख सकते हैं कौन सा पैर टूटा हुआ था, मेरे मेरे हिसाब से लेफ्ट साइड वाला, अगर मैं जिस हिसाब से खड़ा हूँ लेफ्ट साइड वाला, वो तो प्रेजेंट टाइम में नहीं है, क्योंकि उसकी जो न्यूज आपको पता होगी कि वो दो दिन से भोजन नहीं कर रहा था, क्योंकि वो आरिफ से जुदा था, दो दिन से भोजन नहीं कर रहा था। और जब कल अखिलेश जी आरिफ भाई के साथ खुद आए, पता आपको आपको पता है आरिफ का चैनल मैंने बनाया, वो यूट्यूब से पैसा कमा रहा है, सारी जानकारी मैंने दी, सब कुछ प्रॉपर बात भी हुई। उन्होंने साफ साफ हमको बताया कि भैया हम कल जाएंगे कानपुर, और क्या होता है उसकी तबीयत खराब होती है, क्योंकि वन विभाग की तरफ से उनको बताया जाता है कि दो दिन से वो खाना नहीं खा रहे हैं। तो यहाँ पर वो आते हैं और फिर उनको मिलने नहीं दिया जाता। ये तानाशाही, किसकी? बीजेपी सरकार की, जो कि उत्तर प्रदेश में चल रही है। और आज हर जगह मुद्दा उठ रहा है, सिंपल से मुद्दा उठेगा ही। जो जानवर रोड में चलते हैं, गाय बछड़े हर जगह रोड में चौराहे में टहलते हैं, उनको पकड़ने का काम नहीं किया जाए जिससे लोगों को हानि हो रही है, लोगों की मृत्यु हो रही है, एक्सीडेंट हो रहे हैं। लेकिन एक पक्षी के पीछे अगर मुलायम सिंह के जो बेटे हैं, जो कि अखिलेश यादव जी अगर मिलने आते हैं, एक सारस से मिलने आ जाते हैं जो कि आरिफ का दोस्त था, वो कहानी को लोगों के सामने रखना चाहते हैं। और फिर क्या होता है, आप जान सकते हैं कि पॉलिटिक्स का गेम खेला जाता है और आरिफ से सारस छीन लिया जाता है और उसको कहाँ रखा जाता है, पहले रायबरेली में रखा जाता है, देन इसके बाद उसको वहां से शिफ्ट किया जाता है यूपी बत्तीस की गाड़ी से कि उसको ले जाया जा रहा है यूपी बत्तीस मतलब लखनऊ। लेकिन दिखाने में कुछ और होते हैं और छलावा कुछ और दिया जाता है। आरिफ भाई और हम पूरे लखनऊ में छानते हैं, यूपी बत्तीस की कार ले जाती है गाड़ी जो कि सारस को ले जाने का काम करती है, और हम लोग देखते हैं कि आखिर सारस है कहाँ, लेकिन वो यूपी बत्तीस नहीं, वो यूपी अठहत्तर लाया जाता है कानपुर में चोरी छुपके से, ताकि आरिफ उससे मिल ना सके। और अभी भी आरिफ को मिलाया नहीं जा रहा है। तो आप समझिए यहां पर कि किस तरीके से उसके साथ जाजिसी की जा रही है, पॉलिटिक्स गेम खेला जा रहा है। आखिर एक पक्षी को लेकर ऐसा क्यों किया जा रहा है, हमें तो समझ में नहीं आ रहा है। बाकी अभी और देखते कोशिश करते हैं, यहाँ पर पक्षी लोक है और बहुत सारे पक्षी आपको देखने को मिले, जो कि सारस मैंने आपको दिखाया, और भी दिखाते हैं कि और भी सारस होंगे यहाँ पर। चलिए और भी दिखा देते हैं आपको, इनसे पूछते हैं। चलिए, सारस से यार हम खुद दोस्ती बनाएंगे, मित्रता बनाएंगे, यूट्यूब वाले बाबा सारस से दोस्ती बनाएंगे। और ये देखिए आरिफ का सारस, इससे पूछते हैं आरिफ कहाँ है और कैसे बिछड़ रहा है। और भैया कैसे हैं आप? नमस्ते, हाय, इधर इधर देखो नाच रहा है, हमको देखते ही नाचने लगा, लगता हमसे भी प्रेम करने लगा है। कहीं कल को ये ना हो कि योगी जी बोले कि यूट्यूब वाले बाबा से प्यार करने लगा, इसको भी जब्त कर लो, और यूट्यूब वाले बाबा को भी भैया नोटिस दे दीजिए, मुकदमा दे दीजिए। ये वन विभाग की टीम के द्वारा किया गया है। सारस इधर, हेलो हेलो, ये देखो आरिफ वाला सारस, आपको क्या लगता है ये आरिफ का सारस है? वो ऐसा नहीं है। इस तरीके से पिंजड़े में बैन कैद करके जिस तरीके से आज रखा गया है, देख सकते हैं चारों तरफ कैद है वो। इससे पहले आज से दस दिन पहले वो आजाद था, परिंदा था, आजाद परिंदा, और वो प्यार से मोहब्बत से आरिफ के साथ रह रहा था। हमारे साथ बहुत सारे यहाँ पर लोग हैं जो कि देखने आए हुए हैं। भाई साहब कैसे हैं आप? क्या नाम है सर आपका? मोहम्मद महफूज। चलिए मोहम्मद महफूज जी से बात करते हैं, और ये भी उसी कौम से जुड़े हुए हैं इनसे बात करते हैं। क्या सर अगर आपको आरिफ की सारस की दोस्ती की कहानी आपने सुनी है, सुनी है ना, आगे चल के मान लो कभी भी फ्यूचर में आपको जंगल में आप जाते हैं और ये सारस पक्षी जो हमारा ए, क्या नाम है, राष्ट्रीय पक्षी है, तो अगर ये आपको राजकीय पक्षी है, सॉरी सॉरी माफी चाहूंगा, अगर ये आपको मिल जाता है किसी भी हालत में, मान लीजिए वो चलने की हालत में नहीं, उड़ने की हालत में नहीं, खाने पीने की हालत में नहीं है, और अगर आप उस वहां पर उस पक्षी को लेकर आप क्या उसकी आप मदद करना चाहेंगे?
राजकीय। बिल्कुल करेंगे एक इंसानियत के नाते तो आदमी आदमी एक इंसानियत के नाते तो करेंगे।
करेंगे आप? नमस्ते, आज भी मदद करेंगे आप। लेकिन आपको पता है एक इंसान ने, आरिफ ने मदद की थी, किसकी?
सारा
सारस की। साथ एक साल से उसके साथ था और कुछ मीडिया वालों ने, न्यूज़पेपरों ने उनकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में डाली। आपको डर नहीं लगता कि आपके ऊपर भी मुकदमा ठोका जा सकता है क्योंकि आप भी उसी कौम से जुड़े हुए हैं? ऐसा कुछ है?
नहीं ऐसा कुछ
ऐसा कुछ नहीं। क्या पता आपके पास भी अगर अखिलेश जी आ गए तब क्या होगा?
बाकी जो करना होगा।
तो लेकिन आप क्या पालना चाहेंगे? आप उसकी मदद करना चाहेंगे?
हाँ मदद तो आदमी हर आदमी
देख लीजिए आज आज भी इंसानियत जिंदा है, लेकिन जो सरकार है उसके इंसानियत जिंदा उसको समझ ही नहीं आ रहा कि आखिर वो करना क्या चाह रही है।
इंसानियत के नाते तो आदमी
जो इंसान एक पक्षी की मदद करता है और वो खुद स्वयं से, क्या आरिफ ने इसको कैद करके रखा गया था?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, मैं जानता हूँ आपको देख कर ही बताया।
आप बताइए, आप मुझे जान नहीं जानते होंगे शायद, जान जान गए। यूट्यूब वाले बाबा आरिफ के पास भी गए, एक आमिर भाई, आमिर भी हैं जो इलाहाबाद के हैं, जिन्होंने अपना एक सारस उन्होंने पाला है, सुल्तानपुर के हैं, उन्होंने भी सारस पाला है, वो आपकी कौम के हैं।
जी आपको देख कर ही बताऊँ मैं। हाँ जानते हैं। वो हम लोग की एज के हैं।
देखिए एक इंसानियत की बात, कौम की बात नहीं होती, लेकिन फिर भी देखिए किस तरीके से पॉलिटिक्स गेम खेला गया है, लेकिन फिर भी आप पालने को तैयार हैं उसको।
यहाँ कोई बस कौम की कोई बात नहीं।
सही कह रहा हूं मैं?
एक इंसानियत के नाते हेल्प करने के
आपको डर नहीं लग रहा है? आपको डर नहीं लग रहा कि आरिफ के साथ जो हो रहा है, जैसे वो तड़प रहा है, उसका सारस दो दिन से बीमार है, पता आपको?
हाँ देखा है न्यूज़ आपकी वीडियो में भी देखा।
पता है नहीं पता? दो दिन से बीमार है और कल अखिलेश जी के साथ आरिफ भाई आए थे, उनको मिलने भी नहीं दिया गया।
हाँ।
और आरिफ के कदम रखते ही, आरिफ के कदम रखते ही सारस दो दिन से जो बीमार था, खाना नहीं खा रहा था, उसके कदम रखते ही भाई साहब उसने खाना खाना चालू कर दिया। देख सकते हैं कितना प्यार
हाँ ये भी न्यूज़ आई।
एक साल से एक साल से साथ में है इसलिए प्यार मोहब्बत बढ़ गया और क्या।
मोहब्बत। तो आपका क्या कहना है, क्या आरिफ जो है उसने गलत किया?
बिल्कुल गलत नहीं किया। इंसानियत के नाते हम हो आप हो सब लोग यही चीज़ करेंगे। कोई चीज़ भी मोहम्मद हारिश।
आपका क्या, क्या नाम है सर? मोहम्मद Arif.
जी।
सर आपका क्या नाम है?
रवि।
रवि जी नाम है। चलिए ठीक है, रवि जी हैं यहाँ पर।
सर आपको पहचानते हैं।
अच्छा पहचानते हैं, थैंक यू सो मच. चलिए ये भी अच्छा मिल चुके हैं, ये भी यूट्यूब पर काम कर रहे होंगे।
दो तीन बार आपसे मिल चुके हैं सर। हाँ।
अगर आप लोग भी काम करना चाहते हैं, बेशक आप यूट्यूब पर काम कर सकते हैं, वीडियो बना के पैसा कमा सकते हैं, जो कि आरिफ भाई का चैनल हमने बनाया, आप पैसा भी कमा रहे थे, लेकिन आज देखिए उनके साथ कितनी गलत काम, गलत, गलत तरीके से उनको रिप्रेजेंट किया जा रहा है।
यस सर। हाँ आपने ही बनाया देखा भी।
चलिए ठीक है, सारस लिया गया, ठीक है, लेकिन इसके बाद उनके ऊपर मुकदमा, इस तरीके की धाराएं लग रही हैं, ये कितने हद तक सही है?
आप बताएँगे सर?
ये तो सही नहीं है पर आरिफ भाई जैसे खेत में सारा पैर टूटा हुआ हम मिला था आरिफ भाई लाए थे उसकी पट्टी सब किए थे वो ठीक वो उसको परत गया।
नहीं, उस उस वक्त आपको क्या लगता, उस वक्त वन विभाग कहाँ था भाई साहब, आप बताइए।
सही बात है, उस टाइम कोई नहीं पूछता स्टार्टिंग में।
टाइम से कोई नहीं पूछता।
जब कोई चीज़ पनप जाती है, ऊपर उड़ जाती है तो दुनिया उसके पीछे पड़ जाती है।
आज समझिए ये सारस यहाँ पर जो देख सकते हैं, जूम करके दिखाइएगा थोड़ा सा, हमारे कैमरामैन सारस को जूम करेंगे और दिखाएँगे। ये देखिए किस तरीके से ये अभी पिंजड़े में कैद है, आप समझ सकते हैं। इनको थोड़ा सा नीचे दिखाइएगा, जो पैर टूटा था सारस का, आप देख सकते हैं ये अभी इसके पैर दोनों सही हैं, दोनों पैर सही हैं। अब समझिए कि आरिफ का सारस इस तरीके से कैद तो नहीं रहा था ना, वो आरिफ के साथ घूमता था, खाना खाता था, फिरता था, और आज उसको मिलने नहीं दिया जा रहा। जो रात दिन उसके साथ सोता था, उसको अपने थाली में भोजन कराता था, आज उसको मिलने नहीं दिया जा रहा है। तो आप लोगों की क्या राय है सर? आरिफ को सारस से मिल, जुदा किया गया है, तो क्या मिलाने का काम आप नहीं करेंगे? आपकी क्या राय है?
पक्षी है पक्षी है उसका प्रेम है उसके साथ लगा था।
हाँ, अरे आज तो मोदी जी भी हमारे मोर को खाना खिलाते हैं, दाना देते हैं, तो क्या उनको उनका भी वो छीन लिया जाए, उनके ऊपर भी मुकदमा किया जाएगा? ऐसा नहीं हो सकता ना। वो पक्षी को कोई अगर कोई कैद करके रखेगा तब उस पर हम मुद्दा उठा सकते हैं। वो जेल में तो बंद नहीं था, ऐसा खुला था, जब उसका मन था तो जाता था अपने फैमिली के पास, जब मन नहीं था वापस आ जाता था।
आ जाता।
तो आपकी क्या राय है?
क्या रहा है? अब हमें पूरी कहानी नहीं पता नहीं तुम डिटेल में बता
अभी आपको कहानी नहीं पता, आपको पता नहीं कहां से क्या हुआ।
नहीं पता नहीं। इतना हमने यूट्यूब में देखा है।
सोशल मीडिया एक्टिव नहीं है लग रहा भाई।
अच्छा
यूट्यूब में देखा है लेकिन पूरी तरह डिटेल नहीं मालूम।
अच्छा, आपको पता है कि ये जो वीडियो बना रहे हैं, इससे हम लोग हम वीडियो क्यों बना रहे हैं,
आप भी यूट्यूब में डालेंगे लोगों को बताएँगे।
लोगों को बताएँगे और क्या करेंगे
और हमें ज़्यादा जानकारी नहीं।
बस। अरे देखो इनको जानकारी नहीं है, हम बताएँगे नहीं, इससे हम पैसा कमा रहे हैं, पता है आपको?
आरिफ को सारस दे देना चाहिए।
पैसा पैसा कमा रहे हैं इस वीडियो से, पता है आपको? तभी हम वीडियो बना रहे हैं। बेवकूफ मूर्ख थोड़ी ना इतनी दूर से आए हुए हैं, है कि नहीं?
नहीं भाई नहीं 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 मूर्ख।
<laughs> चलिए जी, भाई साहब को जानकारी नहीं इंटरनेट के बारे में कि वीडियो बना के भी पैसा कमाया जाता है, ठीक है। फाइनली चलिए आगे और देखते हैं कहाँ पर कोशिश करते हैं कि जो ओरिजिनल है सारस उससे मिलाने की कोशिश करते हैं। हाँ भैया आ गए हम, यही वो जगह है जहां सारस को रखा गया है। यहाँ एक सारस नहीं है, देखिए एक दो तीन और भी हैं। कोशिश करते हैं आपको वो सारस मिलाने की जो आरिफ के पास था। वैसे यहाँ पर बहुत सारे सारस हैं, आप देख सकते हैं वो उधर खाना खा रहा है, और जो आरिफ वाला सारस है सुना है दो दिन से भोजन नहीं कर रहा था। तो इस आरिफ से सारस से हम दोस्ती आ, मिला दोस्ती बढ़ाने की कोशिश करते हैं कि क्या ये सारस हमसे दोस्ती कर सकता है। सारस आओ नाच, देखिए हम सारे रिएक्शन दे रहे हैं लेकिन फिर भी ये सारस रिएक्शन नहीं दे रहा है, क्योंकि इसको अभी हमसे प्यार नहीं है। लेकिन आरिफ का जो सारस था, आरिफ के बोलने पर अगर उसने बोल दिया कि डांस करो, आओ इधर आओ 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 आओ, तो वो तुरंत डांस करता था, आता था उसके पास, उड़ता था। मैंने वीडियो भी आपको बना के दिया, मेरे सामने खुद उड़ा था वो, नाचा था मेरे सामने ऐसे ऐसे करके, समझिए कितना खुश था। और आज वो दो दिन से भोजन नहीं कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं, ये वही जगह जहां पर रखा गया था पहले, लेकिन अब उसकी दो दिन से तबीयत खराब हो चुकी है, तो उसको यहाँ से शायद मेडिकल हॉस्पिटल जो होते हैं वन विभाग का, वहां पर उसको रखा गया है और किसी को मिलने नहीं दिया जा रहा है। और भी सारस हैं यहाँ पर, और भी दिखाते हैं, उधर चलिए, आइए आइए और आगे आइए, देखते हैं, देखते हैं, कोशिश करते हैं शायद ओरिजिनल सारस मिल जाए, है ना। आ जाओ, इसका पैर देखिए, पैर देखिए, यही तो नहीं है आरिफ का सारस। जूम करिए, जूम करिए, शायद सही हो गया हो और वन विभाग की टीम यहाँ रख दिया हो पहले। हाँ पैर और जूम करिए, पैर दिखाइए, पैर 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 दिखाइए, और सही से पैर दिखाइए। ये ये भी नहीं लग रहा है कि उसका जो राइट हैंड वाला पैर था वो वाला डैमेज था। ये भी सारस नहीं है आरिफ वाला जिसकी हम बात कर रहे थे। तो मतलब कि कंफर्म, देखिए ये भी उड़ रहा है यहाँ पर, देखिए। तो फाइनली अब ये डिसीजन आ चुका है कि भैया पूरी तरीके से कैद करके जो रखा गया यहाँ पर पक्षियों को, जो कि वन विभाग में, और आरिफ का जो सारस है वो तो हमें दिखा नहीं यहाँ पर। और आगे चल के देखते हैं, क्योंकि हम लोग वहीं पर हैं पक्षी विहार में, जो कि कानपुर में है। कोशिश करते हैं और आगे चलने की, कहाँ पर देखिए मुरैला नाच रहा है भाई, ये प्रदेशी नहीं, ये राष्ट्रीय पक्षी है। ये देखिए किस तरीके से नाच दिखाता हुआ, पहली बार आप इसको देख पा रहे होंगे। और देखिए अभी देखिए कैसे नाच रहा है, ये इसकी दास्तां देखिए, गौर से दिखाइए और जूम करके दिखाइए, पीछे से दिखाइए, देखिए किस तरीके से डांस कर रहा है। ये देखिए, कभी आपने मुरैला नाचते हुए नहीं देखा होगा, लेकिन हम लोग हैं जो गांव से बिलोंग करते हैं। देखिए किस तरीके से नाच रहा है, देखिए अंदाज देखिए इस मुरैले का, किस तरीके से ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी है मोर, इसको बोलते हैं। और ये भी पहले हमारे पृथ्वी में एग्जिस्ट करते थे, लेकिन आज इनका नामो निशान नहीं है और सिर्फ ये पत्थर के एक मूर्त जैसे बन के रह चुके हैं, जो कि कानपुर में एक आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये देखिए कितना बड़ा डायनासोर, आखिर अगर ये जिंदा होता तो हमारे यूट्यूब, आपके यूट्यूब वाले बाबा का क्या हाल होता और यहाँ के पक्षियों का क्या हाल होता, जानवर का क्या हाल होता। वैसे जिस चीज के लिए हम आए हुए थे यहाँ पर दोस्तों, आरिफ के सारस से मिलने, तो वो तो हमें यहाँ पर नहीं मिला। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि उसकी तबीयत नहीं सही थी और उसको यहाँ पर मेडिकल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। उसको कहीं और कैद करके रखा गया है, ना तो आरिफ से मिलने दिया जा रहा है, ना तो अखिलेश जी से मिलने दिया जा रहा, उसके पास कोई नहीं जा पा रहा है, किसी से को भी मिलने की इजाज़त नहीं है। हम आए हुए थे, शायद आपको लाइव चीज़ें दिखाते हैं, लेकिन वैसा नहीं हो पाया। तो बस आप लोगों से एक गुजारिश करना चाहेंगे, क्योंकि इतना हम अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो आप लोगों से भी एक चीज़ करना चाहेंगे कि आप लोग देख चुके हैं कि क्या मिसाल जो एक इंसान और पक्षी के बीच में खड़ी हुई और किस तरीके से उसको तोड़ने का काम किया गया। ये कहीं भी किसी भी हद तक सही नहीं है। चलिए उसको उससे ये दूर किया गया, वो तो ठीक है, चलिए आपने दूर किया, आपने राजकीय पक्षी बोलकर दूर किया, लेकिन फिर भी अब उसके ऊपर आप मुकदमा इन धाराओं के तहत इस तरीके से आप उसको अब क्या नाम है प्रताड़ित करने का काम किया जा रहा है। जो एक शख्स इस किसी की जान बचाता है पक्षी की, अब उसको प्रताड़ित किया जा रहा है। हमारा यही है कि उसके साथ अब ऐसा ना किया जाए, दें या ना दे वो तो उनकी मर्जी है, बाकी आप लोग जो चाहेंगे वो होगा। आप लोग चीज़ों को समझ चुके हैं किस तरीके से पॉलिटिक्स गेम खेला जा रहा है। बाकी हमारा ये वीडियो था, हम कोशिश कर रखी है काफ़ी ज़्यादा कि कहाँ पर रखा गया है, कैसे मिलें, लेकिन वहाँ पर जाने की इजाज़त नहीं है और हम आपको नहीं मिला पाएंगे वहाँ पर, क्योंकि जब आरिफ नहीं मिल सका, अखिलेश जी नहीं मिल सके, तो फिर हम कैसे मिल सकते हैं, आप खुद पता है। बाकी जो स्टोरी थी वो हमने आपको बताई और इस तरीके का गेम खेला जा रहा है और हम चाहते हैं इसको यहाँ पर स्टॉप किया जाए और आरिफ को अगर मान लो आगे चल के उस पक्षी को कुछ हो जाए तब उसके मेन जिम्मेदार कौन होगा पता है? अब क्या होगा उस आरिफ का जो जिसने पाला उसको, जो उसके बीच में प्रेम है, वो कैसे, वो अपने आप को कैसे सह पाएगा? बाकी हम ऐसे कुछ बातें नहीं कर रहे हैं कि ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन फिर भी ये पॉसिबिलिटी निकलती है क्योंकि वो दो दिन से भोजन नहीं कर रहा है और आगे चल के उसका क्या होगा, किस तरीके से गेम खेला जा रहा है और बहुत सारी पॉलिटिक्स पार्टियां भी इस पे शामिल हो रही हैं और अपने अपने मुद्दे रख रही हैं। तो आप लोग जान सकते हैं किस तरीके से ये पूरा गेम चल रहा है। सिर्फ अखिलेश जी के मिलने की वजह से उसके साथ कितना अत्याचार किया जा रहा है उस आरिफ के साथ। बाकी वीडियो में आपका क्या कहना है कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। और यूट्यूब वाले बाबा के साथ आज की इस वीडियो में हम यहीं पर एंड करेंगे। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं, इच्छुक हैं वीडियो बनाकर, जिस तरीके से फेसबुक यूट्यूब से अगर आप इच्छुक हैं, जो ये वीडियो हम बना रहे हैं इससे हम पैसा निकालते हैं, पैसा कमाते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं किस तरीके से ऑनलाइन पैसा कमाना है तो हमारे चैनल को जरूर सपोर्ट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। चलिए वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।